हेलो डिवन, वेलकम टो अने स्टॉपबल बहुत सारे बच्चे अभी भी एक बात को लेके बहुत कन्फियूजड हैं और वो क्या है? वो ये है कि क्या UGC NET exam फिर से पॉस्पॉंड होने वाला है या नहीं तो गाइस इसके उपर पुटा डिडियल्स में बात करेंगे क्या ये exam postponed होगा अगेन यानि कि क्या exam nation date आपके English हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं इसके उपर बातचीत करेंगे क्योंकि बहुत सारे बच्चों के माइंड में ये डाउट आ रहा है और मेरा करतब बे बनता है कि इस डाउट को मैं आपका दूर करो गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो को बीना कोई सवय कमाये हुए है चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सस्क्राइब करो वेल ऐगन को प्रेस करो और वेडियो को लाइक करो ठीक है आरे सर आगे तो बरो हाँ ठीक है गाइस देखो बहुत सारे बचे जो कह रहे हैं एक्जाम पॉस्पॉंड होगा पहली बात तो यह है कि वैसे लोगों मैं एक बात कहना चाहूँगा कि आयोग ने ओल्लेडी डेट दे रख्या ठाड़ा जून का अभी इसके उपर कोई चर्चा नहीं चल रही है अपने तरफ से कोई भी ऐसी बाते मत करो जिससे अपका माइन्द निगेटिव हो लाइट डेट इक्जाम पॉस्पॉंड हो जाए एक्जाम का डेट बढ़ जाए वगेरा वगेरा क्यों सोच रहे हुआ आप मत सोच वेसा क्यों सर कारण है अगर आप इसके उपर ज्यादा सोच कोगे दिमाग खराब होगा तियारी नहीं हो पाएगी मैं बस यह कहांगा तियारी पे ध्यान दो फोकस करो सरे information देदो ना होगा या नहीं होगा जितने भी sources है जितने भी लोगों से मैं बात्चित करता हूँ सभी लोगों से बात्चित करने के बाद एक चीज जो काफी common आया है और हुआया है कि exam date में बढ़ोतरी होने के chances बहुत कम है लगभग ना के बराबर है यानि कि 18 जून जो exam date तैग कर दिया गया है उस date को आप गांठ बान लो उसी date पर आपकी examination होंगे अगर इसमें कोई भी changes आने वाले है तो वो changes अभी आपको नहीं दिखेंगे क्योंकि इसके उपर कोई बात्चित नहीं चल रहा है until unless जब तक कि suddenly कुछ ऐसा कांड ना हो जाए या कुछ ऐसी विवस्था ना हो जाए like that I.O. को center ही ना मिल रहा हो उस दिन कोई और examination हो वगेरा वगेरा अगर वैसी situation नहीं बनेगी examination उसी date पर होगा आज से देखो तो time बहुत कम है त्यारी पे ध्यान दे लो ना कि इन सब बातों पे दे लो ठीक है जो भी लोग कहते हैं कि exam date बढ़ जाए अगर exam date बढ़ता है तो no doubt सबसे पहले सबसे fast मैं बता दूँगा exam postpone होने वाला होगा तो don't worry उसके भी retention ने लेना है सबसे पहले सबसे fast मैं बता दूँगा फिलाल में मैं आपको क्या गया रहा हूँ त्यारी पे ध्यान दो त्यारी पे फोकस करो इन सम जुमले वाजियों में मत परो क्योंकि इससे आपका सेहत और तब्यत और आपका कैरियर दोनों पे बुरा परभाव बढ़ सकता है फोकस करो अपने इस्टड़ी पे पेपर वन जितना अच्छे से अच्छा हो सकता उसको करने कोशिश करो पेपर सेकेंड अच्छे से निप्टाओ और जो ही वेडियोज बेगरा है आने स्टोबल पे जाओ से देखो और बस इतना ही है थाइंक्यो समच एरिवन जैहन